कि अज़ कि अज़ कि नमस्कार मैं अनुराग आप लोग देख रहे हैं पर्म टॉय अनुराग यूट्यूब चैनल दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने डॉग को बहुत ही प्यारा कैसे बनाओ एक लैप डॉग कैसे बनाओ देख शकते हो कि बहुत ही प्यारी मेरे देख शकते हुझ तो अग्रेसिव हो गया है सोच लो कि कितना ज़्यादा एग्रेसिव बनाने का डिमांड हो रहा था तो आप भी हमारे इस्टाग्राम पर आ सकते हो लाइब में जूर सकते हो इंस्टाग्राम पर नाम है पॉम टॉय अनुराग डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा से पहला है डॉमिनेंसी मतलब वो किसी भी चीज़ पे अपना डॉमिनेंसी देखाना चाहता हो जैसे कि आपके घर में कोई मैंबर है और उसको प्रोटैक्ट करने के लिए आपका डॉग एग्रेसिव हो जाता है ठीक है अगर ऐसा आपके डॉग में है तो निचे कमेंट कर रहता हो बहुत ही ज़्यादा गुसे में रहता हो आपके घर के बच्चे हो बाहर के बच्चे हो या फिर आपके घर के कोई ऐसे मेंबर हो जो आपके डॉक को बहुत ही ज़्यादा रहता है उसको चिड़काता रहता है तो इसके बाद से आपका डॉक इरिटेट रहता है और irritation में वो bite कर लेता है किसी को भी आपके घर में किसी भी member को अब दोस्तों इसके पास तीसरा point आता है वो आता है territorial dominancy मतब कि आपका dog जिस जगह पे रह रहा है उस जगह पे अगर कोई भी आए तो उसको attack करता है आपका डॉग लाइक, कोई जानवार आ जाए, कोई हुमेन आ जाए, कोई गेस्ट आ जाए तो सब पे आपका डॉग अट्याक करने की कोशिज करता है और बाइट कर लेता है अगर ऐसा सिचुएशन आपके डॉग में है तो आप कमेंड करिए अब दोस्तों जो चौथा पॉइंट है वो हो सकता है आपका डॉग एंजाइटी में हो, डिप्रेशन में हो, या फिर फियर में हो, डरा हुआ हो ऐसे कंडिशन में भी डॉग एगरेसिव हो जाते हैं और सब को बाइट करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर तो इतने सारे कारण मैंने बता दिये हैं और आपके डॉग में किस तरीके का एगरेसिव बिहेवियर है आप लोग कमेंड कर दीजे ताकि मैं उसके एकोर्डिंग आगे वीडियो बना पाऊ दोस्तों आज किस वीडियो में हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे इरिटेशन वाला अगर आपका डॉग इरिटेट हो करके फिर बाइट कर रहा है तो ऐसे कंडिशन वे अपने डॉग को कैसे जही कर पाऊ तो यहाँ पर गर्मी काफी है तो मैंने सोचा कि चलो वैसे ही वीडियो बना लेते हैं 30 डिगरी से ज़्यादा टेंपरेचर यहाँ पर अभी है वो भी रात के टाइम में अब दोस्तो यदि आप अपने डॉग को फ्रेंडली बनाना चाहते हो तो तीन पॉइंट है जिससे कि आप समझ सकते हो सबसे पहला अगर आपका डॉग ट्रेंड है पहले से ही तो आप उसको कैसे फ्रेंडली बनाओ दूसरा यह कि अगर आपका डॉग ट्रेंड नहीं है तो फिर आप उसे कैसे friendly बनाओ, तिसरा ये कि आप उसको divert करो और फिर friendly बनाओ, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहो कि डॉग किस तरीके से अपना dominance दिखा रहा है, और bite करने की कोशिस कर रहा है, warning दे रहा है, दोस्तों चली, सबसे पहले point पर हम बात करते हैं, कि आप अपने dog को कैसे समझा सकते हो, कि वो bite ना करे, aggressive ना हो, कोई भी dog है, जो कि बहुत जादा irritate हो चुका है, और हर चीजों पर अपना गुसा निकालता है, bite क करता है, तो ऐसे dog को आप क्या करिए, कि सबसे पहले एक दिन तक आप उसको disturb मत करिए, किसी भी तरीके से disturb मत करिए, उससे directly approach होकर के बात मत करिए, मेरे बाबु है, मेरे शोना है, कोई भी बात आप कुछ भी मत करिए, simply आप उसको छोड़ दीजिए, ठीक है, अब दोस्तो जो dog है, normally एक दिन में तो उसका गुस्ता सांत होई जाता है, और एक दिन के बाद आपको क्या करना है, कि आपको अपने dog को अपने पास बुलाना है, मैंने और भी वीडियो में बताए हुआ है, लेकिन इस वीडियो में ये बता रहा हूँ, और भी सारे चीज़े मैं आपक जाने की अगदम एट्रैक्टिव हो करके या फिर फोकस हो करके अपने dog को बुलार हो, नॉर्मली बोलना है, जिस लाइक की आपके dog का नाम है Tommy, तो आपको बोलना है, Tommy आजाओ मेरे पास चलो घुमने के लिए, ऐसे आपको एक बार ही बोलना है, ठीक है, एकदम रेंडम व आएगा, और दूसरा ये कि आपका dog नहीं आएगा, अगर नहीं आता है, तो कोई दिकत नहीं है, आप उसको वैसे ही छोड़ दीजिए, डिस्टर्ब मत करिए, दूसरा चीज, अगर आपका dog आ जाता है, तो बोले good boy, good boy, थोरा सा प्यार करिए, और बोले चलो घुमने के लिए, उसके साथ आप चले जाएए, घुमने के लिए, और बाहर में भी अगर आप घुमने के लिए, जाते हो, तो उसको एकदम रिलाक्स छोड़ दीजिए, जबर्दस्ती मत करिए, एक चुमी, कितना मेरा प्यारा है, चबसे प्यारा तुमी है, कुछ भी नहीं करना है, एकदम नॉर्मल लेना है, आप उसको थोड़ा देर छोड़ दो घुमने के लिए, वो इधर उधर घुमे, तो आप अपने पास बुला लो, मेरे पास आजाओ, बुद बोई, और अपने पास बुला लेजे, थोड़ा सा ही प्यार करिए, जादा नहीं करना है, अब इसके तरीके से, आपके घर में सारे मेंबर करने चाहिए, ऐसी नहीं है कि सारे मेंबर, एदम ज़बरदस्ती उसको मेरे पास आजो, प्यार करने के लिए ऐसा नहीं, सारे मेंबर को आप बोल दीजे कि कोई इसको डिस्टरब ना करे, अदम नॉर्मली उनको पास बुलाना है, अ आपका डॉग पास आ जाता है तो ही उसको कोई प्यार कीजे या फिर कुछ भी करिए नहीं तो प्यार करने के लिए आप उसको जबरदस्ती मत करिए दो से तीन दिर में आपका डॉग एकदम सांथ हो जाएगा और आपके पास आ जाएगा और आपके घर में कोई भी छोटा बच्चा हो कोई भी बरा आदमी हो या फिर घर के प्रोस के आदमी हो तो उनको समझा दीजिए कि डॉक को इरिटेट ना करें तो इस टाप से यदि आप करते हो तो इरिटेशन वाला जो प्रॉब्लम है इरिटेट हो करके जो आपका डॉक बाइट कर रहा है वो नहीं करेगा अब मैं आपको बता देता हूँ कि डॉमिनेंसी वाला अगर डॉमिनेंट हो करके आपका डॉक बाइट कर रहा है तो इसमें क्या करना है लाइक कि मैं अपने डॉक को रख्खा हुआ हूँ अपने पास टॉमी को और मेरे रूम में कोई और आदमी आ रहा है कोई गेस्ट आ तो आप इसको नो भी बोलना है जब आपके पास वह आ जाए तो उसको बोलना है ये लोगा ये मत करिएगा कि आपका डॉग एकडम एग्रेसिव हो गया है और दोर गया है काटने के लिए आप उसका फैबेट ट्रिट ले करके उसके पीछे दोर रहे हो यह लोग गुडबाई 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 करो ऐसे में आपको डॉग सोचेगा कि मैं जो काम कर रहा हूं वो अच्छा कर रहा हूं इसी के बिदर स लिए और भी ज्यादा बाइट करेगा तो अपने पास बुलाना है अच्छे से बैटा देना है फिर खाना देना है तो वह इसा करेगा और साथी साथ आपको कमांड भी उसको करना है नो का ठीक है और ऐसा नहीं है कि आप उसको नो बोलोगे तो डॉक समझ जाएगा सबसे पहले तो आप उसको नो का ट्रेनिंग दीजिए नो वाला यूटूब पे कई सारा वीडियो है आप वो देख करके अपने डॉक को ट्रेनिंग दीजिए नो वाला या फिर स्टे वाला दोनों में से कोई एक चीज दोनों लगभग बराबर ही काम करेगा ठीक है तो इस तरी बच्चे हैं इरिटेट कर देता था उसको और अपने साथ भगाता था इधर उधर सारे जगह भगाता था बड़े लोग भी उसको चिढ़ा देते थे जिसके बज़े से उसका टेंपरामेंट है वो चेंज हो गया और बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो गया सभी को घर में का मूद आ जाता था तो मुझे इससे ये पता चलता था कि वो अभी अच्छा मूड में है अभी मैं इसको जो बोलूगा वो करेगा तो इस तरीके से वो मेरे पास आता था और मैंने उसको बहुत ज्यादा फ्रेंडली बना लिया इसी तरीके से आप भी अपने डॉग को फ्र से और भी जाता खुसी होगी और साथी साथ इस वीडियो को अपने फ्रेंड को सेर कर दो जिसका डॉग आपको एग्रेसिव लग रहा हो क्योंकि स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत एग्रेसिव होगा बाट में और भी जाता एग्रेसिव हो जाएगा फैमली के लिए भी को भी दवा दीजेगा दोस्तों आप लोग अपना ख्यार लखिए हम लोग मिलते नेंगे बहुत सारी वीडियो में तब तक लिए टेक कियो बाई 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 जैहिन